Shrinkingly का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Shrinkingly का अर्थ होता है पीछे हटते हुए, बचते हुए, सिकुड़ते हुए या झिझकते हुए या ठिठकते हुए। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह सिकुड़ते हुए ठंडे पानी में चली गई, खुद को पूरी तरह से डुबाने में झिझक रही थी, तो आप कहेंगे she entered the cold water shrinkingly, hesitant to fully immerse herself. She entered the cold water shrinkingly, hesitant to fully immerse herself.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।